Welcome to S K hundred sir. S K hundred sir पे मैं Santosh.sir आपका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज हम नया चैप्टर पढ़ने वाले हैं जिसका बहुत ही प्यारा नाम है वर्णमाला परीक्षण यानी alphabets टेस्ट। इसके बारे में हम पूरा डिटेल में पढ़ेंगे, इसमें कौन-कौन से पॉइंट का ध्यान रखना चाहिए उसको हम पूरा डिटेल में जानेंगे। ठीक फ्रेंड्स, तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा चैप्टर क्या है, वर्णमाला परीक्षण यानी alphabets टेस्ट। इसमें कई प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कभी प्लेस वैल्यू के आधार पे दे देता है क्वेश्चन, कभी बायां पक्ष बाएं से स्थान पे कौन सा होगा, दाहिने स्थान से कौन सा होगा, ऐसा कुछ क्वेश्चन पूछता है। तो फ्रेंड्स आपको पहला जो कुछ पॉइंट्स हैं जो आपको ध्यान में रखना चाहिए, तभी इस चैप्टर्स के क्वेश्चन आप सॉल्व कर पाएंगे आसानी से। ठीक फ्रेंड्स, तो पहला पॉइंट क्या है हमारा, सभी का आप ए टू जेड तक जितने हैं यानी छब्बीस अक्षर हैं, सभी का प्लेस वैल्यू आपको पता होना चाहिए। उसके बाद दूसरा नंबर क्या है, अक्षर अक्षर का कोई बायां या दायां नहीं होता है, उसको अपने बाएं और दाएं से उसको हल करना चाहिए। ठीक फ्रेंड्स, उसके बाद तीसरा पॉइंट हमारा क्या आता है, अगर हमें दाहिने अक्षर से किसी, किसी की प्लेस वैल्यू पता करना हो तो उसमें आपको सत्ताईस से माइनस कर देना रहेगा। ठीक फ्रेंड्स, उसके बाद आखिरी में हमारा क्या, आखिरी में पॉइंट क्या आता है, अगर कोई मान जैसे किसी का मान आर में आता है यानी दाहिने यानी आर में आता है, तो उसमें क्या करना पड़ेगा, पहले हमें जो मान दिया रहेगा उसको सत्ताईस से माइनस कर देंगे, उसके बाद जो आएगा आंसर उसी को हम लिख देंगे। ठीक फ्रेंड्स, तो आइए दे, देखते हैं कैसे और क्या पॉइंट्स हैं। इसमें एक पॉइंट और है फ्रेंड्स, जैसे अगर दे दिया आपका यल प्लस यल दे दिया, यल दे दिया, उसके बाद उसके साथ आर दे दिया, तो इसका क्या होगा, इसका रिलेशन क्या होगा, इसमें आपको प्लस करना पड़ेगा। ठीक फ्रेंड्स, अब अगर आपको आर दे दिया उसके बाद यल दे दिया, आर दे दिया और यल दे दिया, तो इसको क्या हो, क्या होगा मान, तो इसमें क्या करना पड़ेगा, काउंट करना पड़ेगा। अगर आपका फ्रेंड्स अगर आर दे दिया फिर आर दे दिया, सॉरी यल दे दिया फिर यल दे दिया, तो इसके लिए आपका क्या होगा, माइनस करना पड़ेगा। उसके बाद अगर आर दे दिया फिर आर दे दिया, तो इसके लिए क्या होगा, इसमें भी माइनस करना पड़ेगा। यानी अगर समान समान होगा तो माइनस करना पड़ेगा और डिफरेंट डिफरेंट होगा तो क्या करना पड़ेगा, काउंट करना पड़ेगा यानी जोड़ना पड़ेगा। ठीक फ्रेंड्स, तो आइए देखते हैं और क्या ध्यान में रखना चाहिए। तो चलिए हम पहले आपको प्लेस वैल्यू थोड़ा लर्न करवा देते हैं एक बार। ये तो पॉइंट्स थे कुछ आपको ध्यान में रखना चाहिए। उसके बाद क्या प्लेस वैल्यू कैसे का याद करेंगे उसको ध्यान में रखते हैं अभी।
तो देखिए फ्रेंड्स, प्लेस वैल्यू याद कर, करने के लिए बहुत ही तरीके हैं। कुछ लोग इजोटी बताते हैं, कुछ लोग पेंटागन बताते हैं, बट हम एकदम सरल भाषा में इसको समझेंगे कि कैसे प्लेस वैल्यू याद कर सकते हैं। तो इसमें छब्बीस अक्षर होता है। इसको जैसे हमारा पहला क्या है, ए है, उसके बाद बी है, सी है, डी, ई है, एफ है, जी है, एच है, आई है, जे है, के है, एल है, एम है, एन है, ओ है, पी है, क्यू है, आर है, एस है, टी है, यू है, वी है, डब्लू है, एक्स है, वाई है और जेड है। ठीक फ्रेंड्स, ये हमारे छब्बीस अक्षर हैं और इनकी प्लेस वैल्यू क्या है, देखिए फ्रेंड्स, ए की प्लेस वैल्यू वन, बी की टू, सी की थ्री, डी की फोर, ई की फाइव, एफ की सिक्स, एच की जी की सेवन, एच की एट, आई की नाइन, जे का क्या होता है टेन, के का इलेवन, एल का ट्वेल्व, एम का थर्टीन और एन का क्या होता है फोर्टीन, इसका फिफ्टीन और पी का सेवनटीन, क्यू का सॉरी पी का सिक्सटीन होता है, उसके बाद क्यू का सेवनटीन, आर का एटीन, उसके बाद एस का क्या होगा नाइनटीन, टी का ट्वेंटी, उसके बाद यू का क्या होगा ट्वेंटी वन, वी का ट्वेंटी टू होगा, ट्वेंटी थ्री इसका होगा डब्लू का, उसके बाद ट्वेंटी फोर एक्स का होगा और वाई का क्या होगा ट्वेंटी फाइव और आखिरी में हमारा जेड है, इसकी वैल्यू क्या होती है प्लेस वैल्यू ट्वेंटी सिक्स। यही इनकी प्लेस वैल्यू है। ठीक फ्रेंड्स, तो कितना देखिए सभी का है, बस आसानी से आप लोग इसको याद करने के लिए सबसे आसान तरीका क्या है कि आप लोग दो तीन बार इसको लिखिएगा अपने बुक कॉपी में। ठीक फ्रेंड्स, तो अगर आप लिखेंगे दो तीन बार तो ऐसे ही याद हो जाएगा। अब इसमें एक क्वेश्चन और बनता है क्या, प्रथम अर्धांश और द्वितीय अर्धांश, यानी पहला अर्धांश कौन कहाँ तक है और द्वितीय दूसरा यानी पहली पहला अर्धांश कहाँ तक है और दूसरा अर्धांश कहाँ तक है। तो फ्रेंड्स अगर पहला अर्धांश पूछे जाए तो यहाँ एन तक जो यहाँ से इधर ये जितना है सब क्या है, ये प्रथम अर्धांश के अंतर्गत आता है। ठीक फ्रेंड्स, उसके बाद और दूसरा अर्धांश कहाँ से आता है, यहाँ से देखिए एन से N O P Q R S T U V W W X Y Z, यहाँ तक ये क्या है द्वितीय अर्धांश है। ये जो रेड से इंडिकेट किया गया है ये द्वितीय है और ये जो क्या कहते हैं और ये जो हमारा ब्लैक से इंडिकेट किया गया है, ये क्या है हमारा प्रथम अर्धांश है। तो कभी-कभी ऐसे पूछ लेता है कि प्रथम अर्धांश को विपरीत क्रम में कर दें, द्वितीय अर्धांश को विपरीत क्रम में कर दें, तो कैसे क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे, इसके भी, भी इस पे भी बेस्ड क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे। तो आइए देखते हैं हम टाइप वन, टाइप वन का पहला क्वेश्चन कि हमारे पहले टाइप में कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक फ्रेंड्स, तो इसको हम अभी बताते हैं, तब तक आपके ब्लैक बोर्ड पे क्वेश्चन आ ही गया होगा, देख लीजिए। बहुत आसान क्वेश्चन है, आपको ज़्यादा टाइम नहीं रख लगना चाहिए। तो चलिए फ्रेंड्स, हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या है, अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से दसवें अक्षर, बाएं से दसवें, बाएं से क्या, लेफ्ट से क्या है, दसवां है। उसके बाद क्या है, उसके बाद क्या कह रहा है, दाहिने से पंद्रहवां, दाहिने से यानी राइट से फिफ्टीन। उसके बाद क्या कह रहा है, अक्षर के बाएं उन्नीसवां अक्षर कौन सा होगा, उन्नीसवां अक्षर बताइए, उन्नीसवां अक्षर के बाएं उन्नीसवां अक्षर बताइए। मतलब कह रहा है क्वेश्चन में, यदि वर्ण अंग्रेजी वर्णमाला के बाएं अक्षर से दसवां के दाहिने अक्षर से पंद्रहवां के बाएं से उन्नीसवां अक्षर बताइए। तो फ्रेंड्स यही सिंपल दिया गया है, अब इसको सॉल्व करना है। तो इसमें सॉल्व करने के लिए आपको सिंपली क्या करना पड़ेगा, देखिए पहले इसको, इसको काउंट करिए। तो और यहाँ पे देखिए एक बात और ध्यान करिए कि जो पहले रहेगा उसी को हम लिखेंगे। ठीक फ्रेंड्स, तो देखिए अब पंद्रह और दस और पंद्रह क्या हो गया, ट्वेंटी फाइव हो गया, यानी टेन और फिफ्टीन क्या हो गया, ट्वेंटी फाइव। उसके बाद देखिए अब यल को ऐसे लिख लीजिए जो यल वाला बचता है। उसके बाद क्या करिए, अब देखिए समान समान आ गया ना, तो इसमें क्या कर, सेम सेम आ गया, तो इसमें क्या करेंगे हम माइनस करेंगे। तो देखिए यल ट्वेंटी फाइव माइनस नाइन्टी, तो अब माइनस करेंगे तो क्या हमारा आएगा, यल बराबर क्या आ जाएगा, सिक्स आएगा। तो सिक्स का प्लस वैल्यू, अब सिक्स का यल से जाएंगे यानी लेफ्ट से जाएंगे, तो लेफ्ट पे हमारा सिक्स के स्थान पे प्लस वैल्यू किसकी सिक्स होता है, तो किसका होता है, हाँ आपको पता है किसका होता है, एफ का होता है। तो ये हमारा आंसर हो गया। तो हमारे किस ऑप्शन में है, ऑप्शन दो में है, जो क्या है हमारा आंसर हो गया। तो चलिए फ्रेंड्स अब देखते हैं इसी पे best question number two. Question आप लोग देख ही रहे होंगे, उसको आप लोग जल्दी से जल्दी सॉल्व करिएगा।
तो देखिए क्वेश्चन नंबर दो क्या कह रहा है, अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से नौवें अक्षर के दाहिने तेरहवें अक्षर के बाएं पंद्रहवां अक्षर कौन सा होगा। बाएं से नौवें, बाएं से नौवें के दाहिने तेरहवां, तेरहवां यानी थर्टीन के बाएं के बाएं पंद्रहवां यानी फिफ्टीन अक्षर कौन सा है बताइए, यही पूछ रहा है। तो ये है, यही क्वेश्चन दिया गया है। तो इसको कैसे सॉल्व करते हैं, पहले इसको काउंट करेंगे। तो देखिए यल इसको लिख लेते हैं जो पहले फर्स्ट में रहता है, तो nine plus thirteen minus L fifteen. तो इसको देखिए काउंट करेंगे तो कितना हो जाएगा बताइए, हाँ यल ट्वेंटी टू हो जाएगा। उसके बाद इसको माइनस करेंगे तो फिफ्टी माइनस कर देंगे। तो अब जब फिफ्टी माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, हाँ कितना बचेगा, सेवन बचेगा, यानी यल सेवन। तो अब बाएं पक्ष से यानी लेफ्ट से सेवनवा प्लेस वैल्यू किसका आता है, जी का आता है। किसका आता है, जी का, जो हमारा क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, आंसर हो जाएगा। तो किस ऑप्शन में है, ऑप्शन ए में है, तो वही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स अब देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे ये है कि अंग्रेजी वर्णमाला में दाहिने से छठे अक्षर के बाएं उन्नीसवें अक्षर के दाहिने सातवां अक्षर बताइए। छठे दाहिने से देखिए क्या कह रहा है, दाएं से दाहिने से छठे अक्षर सिक्स अक्षर, उसके बाद क्या कह रहा है के बाएं, के बाएं उन्नीसवा के दाहिने सातवां, के दाहिने क्या है, सातवां अक्षर बताइए। यही क्वेश्चन दिया गया है फ्रेंड्स। तो इसको देखिए सॉल्व करने का बहुत आसान तरीका है। ये हमारा कॉन्सेप्ट नंबर टू है। इसमें क्या है, पहले इसको काउंट करिए। तो अब जब इसको काउंट करेंगे तो आर देखिए अब यहाँ पे आर आ गया है तो इसको पहले लिख लेंगे, जो यहाँ पे पहले लिखा रहेगा उसी को हम नीचे लिखेंगे, ठीक फ्रेंड्स। तो देखिए अब देखिए आर अब नाइन नाइनटीन और सिक्स को सिक्स को प्लस करेंगे तो कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, फिर माइनस आर सेवन. अब देखिए फ्रेंड्स क्या करेंगे, अब समान समान आ गया यानी समान सेम आ गया, यानी आर यहाँ भी है आर यहाँ भी है, तो क्या करेंगे फ्रेंड्स इसको माइनस कर देंगे। क्या करेंगे, आर माइनस ट्वेंटी फाइव में से सेवन को माइनस कर देंगे। तो जब सेवन को माइनस करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, सेवन को माइनस करेंगे तो आर एट्टी आ जाएगा। अब एट्टी आ गया ना, तो अब इसको क्या हमारा रूल है, इसमें से एट्टी आ गया है तो इसको क्या करेंगे हम ट्वेंटी सेवन से माइनस करेंगे, पहले ट्वेंटी सेवन से माइनस करेंगे इसको। तो अगर ट्वेंटी सेवन माइनस कर देंगे तो कितना बचेगा, नाइन बचेगा, नाइन बचेगा ना। तो अब नाइन जाएंगे नाइन किसका प्लेस वैल्यू है, तो नाइन बच रहा है, तो नाइन किसका प्लेस वैल्यू है, आई का है। तो यही हमारा क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, आंसर हो जाएगा। तो हमारे किस ऑप्शन में है, ऑप्शन दो में है, जो क्या हो जाएगा हमारा राइट आंसर। तो चलिए फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। ब्लैक बोर्ड पे आप लोगों को क्वेश्चन मिल ही गया होगा, देख लीजिए, उसके बाद हम आपको समझाते हैं वो क्वेश्चन। क्वेश्चन ये कह रहा है कि अंग्रेजी वर्णमाला में दाहिने से दसवें अक्षर के बाएं ग्यारहवां अक्षर के दाहिने चौथा अक्षर क्या होगा, यही पूछ रहा है। यानी दाहिने से दसवां अक्षर के बाएं ग्यारहवां के दाहिने चौथा अक्षर क्या होगा, यही हमसे पूछ रहा है। बताइए चौथा अक्षर बताइए, तो यही हमें बताना रहेगा। ठीक फ्रेंड्स, तो देखिए इसको कैसे सॉल्व करते हैं। अब देखिए पहले इसमें क्या है, डिफरेंट है, तो इसको क्या करेंगे, काउंट करेंगे। तो आर, उसके बाद टेन इलेवन काउंट करेंगे तो क्या हो गया, ट्वेंटी वन हो जाएगा, उसके बाद माइनस आर हो जाएगा, और ये यानी माइनस कर दीजिए वैसे, तो ये आप देखिए समान सेम आ गया ना, तो इसको क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। तो ट्वेंटी वन में से फोर को माइनस करेंगे, तो ट्वेंटी वन में से अगर फोर को माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा बताइए, हाँ कितना आ जाएगा, सेवनटीन, सेवनटीन आ गया। तो अब सेवनटीन को क्या करेंगे, ट्वेंटी सेवन से सेवेंटी को माइनस कर देंगे, तो जब माइनस करेंगे तो इसमें क्या बचेगा, टेन बचेगा। तो टेन किसकी प्लेस वैल्यू है, किसकी है, जे की है। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। ठीक फ्रेंड्स, तो ये आंसर हो गया। तो आप लोग टिक लगा लीजिए, ऑप्शन हमारे किस ऑप्शन की तरफ है, ऑप्शन फोर की तरह है। तो हमारा क्या हो जाएगा, option four is right answer. तो चलिए फ्रेंड्स अब देखते हैं हम अपना टाइप टू। टाइप टू में ये रहेगा आपको विपरीत क्वेश्चन पे बेस्ड, मतलब विपरीत वर्णमाला पे बेस्ड क्वेश्चन रहेगा। यानी अब क्या करेगा आपको, एक बार हम आपको बता दे रहे हैं कि कैसे को मतलब उसमें विपरीत क्रम रहेगा। अब देखिए फ्रेंड्स क्या करेगा, पहले तो ए टू जेड लिखता था, पहले तो ए टू जेड, बट इस दूसरे टाइप में क्या है, टाइप टू में क्या है, टाइप टू में क्या कह रहा है कि जेड से ए तक लिखेगा। ठीक फ्रेंड्स, बस ये क्वेश्चन आप पढ़िए, उसके बाद सॉल्व करने का तरीका मैं बताऊंगा। जेड से ए तक लिखने को कह रहा है, तो विपरीत क्रम यही हुआ। तो अब इसको जेड से ए तक अगर लिखेंगे तो ऐसे लग करेंगे तो काफ़ी टाइम लगेगा, बट इसको हम कैसे कॉन्सेप्ट से सॉल्व करेंगे, तो ये हमारा टाइप टू है।
टाइप टू है, क्वेश्चन आप लोग देख ही रहे होंगे। तो इसमें क्या करना है, विपरीत। तो आप क्वेश्चन को पहले पढ़ते हैं, उसके बाद फिर इसको सॉल्व करते हैं। तो देखिए क्या है, यदि अंग्रेजी वर्णमाला के विपरीत क्रम में लिख दिया जाए तो दाहिने से दसवां, दाहिने से दसवां, उसके बाद क्या करेंगे, बा उसके बाद अक्षर के बाएं पंद्रहवां अक्षर के दाहिने इक्कीसवां अक्षर कौन सा होगा, पंद्रहवां अक्षर के दाहिने इक्कीसवां अक्षर बताइए, यही क्वेश्चन पूछ रहा है। तो फ्रेंड्स क्या करेंगे, अगर विपरीत पूछे तो इसका उल्टा लिख लेंगे, पहले इसका उल्टा लिख लेते हैं। आर है, इसको क्या कर लेंगे, यल बना के टेन लिख लेंगे। उसके बाद ये यल है, उसके बाद इसको आर बना के फिफ्टीन लिख लेंगे। उसके बाद बचा क्या, आर है, आर को क्या कर लेंगे, यल ट्वेंटी वन कर देंगे। तो इसको आप ऐसे इसको सॉल्व करेंगे तो हमें आसानी होगी आंसर लाने में। तो देखिए फ्रेंड्स, अब इसको क्या करिए, पहले इसको इसको काउंट करिए। तो काउंट करेंगे तो आर ट्वेंटी फाइव हो जाएगा माइनस एल ट्वेंटी वन। तो अब क्या करेंगे, ट्वेंटी फाइव में से ट्वेंटी वन को माइनस करेंगे तो एल बराबर क्या आ जाएगा हमारा, फोर आ जाएगा। तो ये फोर किसकी प्लेस वैल्यू है, डी की है। किसकी है, डी की है। तो हमारा क्या हो जाएगा आंसर, ऑप्शन डी। तो ऑप्शन हमारा कौन सा होगा, ऑप्शन टू होगा, जो क्या होगा हमारा राइट आंसर। ठीक फ्रेंड्स, तो आइए अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। बस ऐसे ही क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं टाइप टू में। तो अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। आप लोग क्वेश्चन देख ही रहे होंगे। इसमें क्या कहा है, यदि अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिख दिया जाए तो दाहिने से नौवे, दाहिने से नौवे अक्षर के बाएं तेरहवें अक्षर के बाएं तेरहवें, उसके बाद क्या कह रहा है, अक्षर के दाहिने उन्नीसवां, अक्षर के दाहिने उन्नीसवां अक्षर बताइए, यही पूछ रहा है। तो फिर क्या करेंगे, इसमें विपरीत क्रम में कह रहा है ना, तो इसको क्या करेंगे, पहले उल्टा कर देंगे। अब आर है तो इसको यल के लिख के नाइन कर देंगे। उसके बाद यल है इसको आर लिख के थर्टीन कर देंगे। उसके बाद आर है इसको यल लिख के नाइनटीन कर देंगे। तो इसको आप सॉल्व करते हैं। तो सॉल्व करने के लिए क्या करना पड़ेगा फ्रेंड्स, अब देखिए इसको पहले काउंट कर देंगे क्योंकि डिफरेंट है, तो काउंट करिए तो यल, अब इसको काउंट करेंगे तो क्या आ जाएगा, ट्वेंटी टू आ जाएगा। उसके बाद माइनस, अब इसको क्या करेंगे, यल नाइनटीन। अब नाइनटीन में से, सॉरी अब क्या कहते हैं, ट्वेंटी टू में से नाइनटीन को माइनस करेंगे तो क्या बचेगा, यल की वैल्यू। तो माइनस करिए तो बचेगा थ्री। अब थ्री किसकी प्लेस वैल्यू है, सी की है। किसकी प्लेस वैल्यू है, सी की है। तो हमारे किस ऑप्शन की तरफ है, ऑप्शन टू की तरफ है, जो हमारा क्या है, राइट आंसर है। मतलब ऑप्शन टू की तरह है, जो क्या हो जाएगा हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ठीक फ्रेंड्स, तो यही थे हमारे टाइप टू के कुछ क्वेश्चंस। तो ये ही ऐसे ही क्वेश्चन आपके टाइप टू में पूछे जाते हैं। तो एक नोट्स आपको अगर लिखना हो तो लिख लीजिए, नहीं तो सुन लीजिए, ब्लैक बोर्ड पे दिख ही रहा होगा। इसमें ये कह रहा है कि यदि प्रश्न पत्र प्रश्न उपयुक्त उपयुक्त हो, उपयुक्त प्रकार के हो। तो क्या करना पड़ेगा आपको, जो अगर विपरीत क्रम, उपयुक्त मतलब विपरीत क्रम में हो तो क्या करना पड़ेगा आपको कि जो लेफ्ट को फिर राइट कर लेंगे और राइट को लेफ्ट कर देंगे। तो उसके बाद हम उसका आंसर जैसे पहले का निकालते थे टाइप वन का, वैसे इसको निकाल के हम आंसर दे देंगे और हमारा क्या हो जाएगा, आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक फ्रेंड्स, तो हमने आपको अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो। अगर नहीं अच्छा लगा हो तो डिसलाइक कर दीजिएगा, अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर लाइक कर दीजिएगा। अगर बहुत अच्छा लगा हो तो अपने फ्रेंडों में शेयर कर दीजिएगा, मित्रों में शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि ये आप ही का चैनल है, आप ही इसको ग्रो कर सकते हैं और आप ही आप इसको डिसलाइक भी कर सकते हैं, आप ही, आप ही इसको अनग्रो भी कर सकते हैं। ठीक फ्रेंड्स, तो आज के वीडियो में बस इतना ही। वीडियो कैसा लगा ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर नहीं अच्छा भी नहीं लगा तब भी कमेंट करिए, सर आपका वीडियो अच्छा नहीं लगा है। ठीक फ्रेंड्स, तो आज के वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम। Thank you student.